आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। आपके लिए लेके आए हैं दो अच्छी अपॉर्चुनिटीज। क्या है लेटेस्ट खबर उन स्टॉक के बारे में और क्या होंगे बाइंग लेवल इन स्टॉक पर, आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर Adani Green के बारे में। दोस्तों, green is the future, mark my words. आगे आने वाले समय में इन Green एनर्जी प्रोजेक्ट्स में अगर आप निवेश कर रहे हैं, अगले 10 सालों में ये आपको करोड़पति बनाने की क्षमता रखते हैं। दूसरा स्टॉक है Acrysil Ltd के बारे में। किचन यूटें-, किचन की लिमिटेड एक्टिविटीज करते हैं और हाई एंड सिंक्स बनाते हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। यहां पर दोनों स्टॉक कुछ दिनों से नीचे गिरे हुए हैं, ओवरऑल मार्केट भी नीचे गिरा हुआ था, कंसोलिडेशन हो रहा, तो यहां पर इस तरह की कंपनी भी गिरती है। क्या ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है? अगर आपके पास 15 सेकंड का समय है दोस्तों और पोर्टफोलियो साइज 10 लाख से ज्यादा है तो इसको सुनिए, अदरवाइज आप मेन वीडियो के कंटेक्ट में जा सकते हैं। अगर आप स्टॉक मार्केट में Day Trading कर कर रेगुलर अर्निंग करना चाहते हैं और अपने पोर्टफोलियो को ग्रो करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको चीजों की बारीकियों को समझना होगा, टूल्स यूज करने होंगे और समझना होगा कैसे काम कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमारे वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हैं। 10,000 रुपए की वर्कशॉप है। इसमें आपको आने वाले समय में हम पहले दिन क्लासरूम स्टाइल की वर्कशॉप कराएंगे और फिर 14 दिन के लिए आपको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन उस क्लास का कैसे होता है, रियल लाइफ एग्जांपल मार्केट में आपको ट्रेड कराएंगे। अगर इंटरेस्टेड है तो मेल ड्रॉप कीजिए। 4 वीडियो आपके लिए एंड में प्रस्तुत किए जाएंगे जो इनसे रिलेटेड होंगे। आपको हम बताना चाहते हैं one of our paid members को 43,000 रुपीस का प्रॉफिट हुआ है पिछले वीक की एक्सपायरी पर। और देखिए हमने फ्यूचर एंड ऑप्शन में बैंक निफ्टी में काम किया था उस हफ्ते। अब अगर हम बात करें coming back to Adani Green, Adani Green की मार्केट कैप one thousand seven hundred sorry one hundred seventy five thousand crore की कंपनी है और अगर डेली वॉल्यूम देखा जाए तो इसका 6 लाख के आसपास वॉल्यूम चलता है, जिसमें से आपकी एवरेज 5 लाख के आसपास यहां पर डिलीवरी होती है। तो करीब करीब 85% के आसपास डिलीवरी होती है, जो कि एक बहुत बढ़िया साइन है स्टॉक के रेफरेंस में। ट्रेडिंग कम, डिलीवरी ज्यादा, ऐसा स्टॉक आपको ढूंढना होता है जो लॉन्ग टर्म में आपको मल्टी बैगर की तरह से बन के देता है। तो एक जेम स्टॉक है आपके पोर्टफोलियो के रेफरेंस में। देखिए कोविड का इंपैक्ट बहुत नेगेटिव था, सभी जगह पर इकोनॉमिक एक्टिविटी हॉल्ट हो गई थी, पर अब यहां पर थोड़ा सा मैक्रो कंडीशन इंप्रूव हो रही है, तो Adani Green जैसी कंपनी आपको लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देंगी अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसमें निवेश करने के लिए। शेयर होल्डर पैटर्न देखा जाए तो 75% के आसपास यहां पर प्रमोटर की होल्डिंग है, बहुत अच्छा साइन है। एफआईआई ने शानदार 22% होल्डिंग की हुई है। और अगर पब्लिक की बात करें, आप और हम जैसे लोग 2%, तो दोस्तों अपनी होल्डिंग बढ़ाइए इसमें, ये बहुत बढ़िया स्टॉक है, आगे लॉन्ग टर्म के लिए आपको बहुत बढ़िया रहेगा। एफआईआई तो है पर डीआईआई ने अभी इसमें निवेश नहीं किया है, ये एक छोटा सा रेड फ्लैग आपको ध्यान रखना है। चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना, आपको वेल्थ को प्रोटेक्ट करने से काम आएगा। और साथ ही साथ में अगर हम कैश फ्लो जनरेशन की बात करें तो इस पिछले फाइनेंशियल ईयर में मार्च 2020 में इन्होंने 330, 383 करोड़ का कैश फ्लो जनरेट किया था और पिछले पांच साल से कंसिस्टेंटली कैश जनरेट कर रहे हैं ऑन एवरेज 80 करोड़ का, जो कि एक बढ़िया साइन माना जाएगा। company कभी भी कैश अपने पॉकेट से नहीं देती है, अपने जनरेट करती है ऑपरेशन से। अब देखो, जैसा आपको पता ही होगा कि ये एक्विजिशन बहुत ज्यादा कर रही है अपनी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए। इन्होंने स्पाइनल एनर्जी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, यहां पर Hindustan clean energy and petro power venture के से इन्होंने एक स्टेक खरीद लिया है जो 100% इक्विटी है। अब इसके चलते हुए ये लॉन्ग टर्म के लिए इनका बहुत बढ़िया अप मूवमेंट दिखाएगा फ्रॉम द पावर्ड कैपेसिटी। अब इसके चलते हुए उनकी जो ओवरऑल कैपेसिटी है, company प्लानिंग है 25 गीगावाट बाय 2025। तो ये बढ़िया एम है, कॉर्पोरेट का विजन होना चाहिए, तो ये इनकी ग्रोथ स्ट्रेटजी में ओवरऑल हेल्प करेगा। यहां पर देखिए, आने वाले समय में गवर्नमेंट भी काफी सहायता करेगी आपको जो ये स्टॉक्स हैं जिनमें पावर Green एनर्जी से रिलेटेड है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को भी इंसेंटिव चाहिए। यहां पर अगर मार्केट में अच्छा काम बनेगा तभी लोगों को फायदा मिलेगा और गवर्नमेंट टैक्स रिबेट के रूप में यहां पर आपको एडवांटेज देगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, स्पेशली अगर आप कॉर्पोरेट ऑफिस हैं, तो आपको टैक्स बेनिफिट मिलकर आप अपने रूफटॉप पर ही Green एनर्जी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी पहल है इस company की, जिसके चलते हुए गवर्नमेंट की इनिशिएटिव भी इनको सपोर्ट करेंगे आगे कैपेसिटी बढ़ाने के लिए। डिमांड और सप्लाई की सिंपल बात है, अगर आपके पास Adani Green के Share हैं तो उसको कभी मत बेचिए दोस्तों, और अगर अभी तक आपने नहीं खरीदे हैं तो इसको अपने पोर्टफोलियो में जगह जरूर दीजिए। ये एक बेस्ट स्टॉक बनेगा लॉन्ग टर्म के रेफरेंस में एडीएजी Adani ग्रुप की अगर हम बात करें तो। दूसरा स्टॉक हम बात करने से पहले आपको कुछ Adani Green की कुछ company के बारे में बताते हैं। अगर आज मार्केट देखें तो आज मार्केट थोड़ा नम रुख था, एक शुरू में ही नेगेटिव रेड कैंडल बन गई थी तो लग रहा था प्रेशर नीचे रहेगा, और देखिए 49,617, कल अच्छा दिन था, 50,000 के ऊपर रहा, पर आज फिर से 49,600 के आसपास आ गया है, तो लग रहा है मार्केट में हो सकता है आज थोड़ा और कंसोलिडेशन रहे, उसके बाद आगे फिर पॉजिटिव मोमेंटम शुरू हो सकता है। अब अगर हम company के बारे में बात करें तो देखिए company के पास में काफी सारे Green एनर्जी प्रोजेक्ट हैं। सोलर पावर तो है ही इनके पास में, विंड पावर करना चाहते हैं, हाइड्रो पावर करना चाहते हैं, और इन्होंने सोलर पार्क में भी काफी बड़े लेवल पर निवेश किया हुआ है। तो यहां पर अभी करीब करीब 15,000 मेगावाट रिन्यूएबल एनर्जी करते हैं काम, 86 लोकेशन पे है, और इनके पास में 437 मिलियन यूनिट जनरेट कर चुके हैं अभी तक। यहाँ पर कार्बन एमिशन नेगेटिव है, इसके हिसाब से ये एक बहुत बढ़िया company बनेगी। अगर आप ग्रीनर फ्यूचर, Green एनर्जी में रखना चाहते हैं निवेश अपना, तो ये एक बड़ी company है, लॉन्ग टर्म की दृष्टि से बढ़िया ग्रोथ दिखाएगी आपको। अगर आज का भाव देखें तो आज का भाव 1030 के आसपास चल रहा है, और यहां से अगर हम चार्ट पर देखें तो 1300 से गिरकर 1130 के आसपास आ गया है। अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है। ये एक रेंज जो है 1100 से लेकर 10,050 की, बहुत अच्छा कंसोलिडेशन करने के बाद ब्रेकआउट दिया था और कई बार यहाँ पर टच भी किया है, तो उम्मीद नहीं है कि फिर से ये 11,000 के आसपास आएगा, पर 11,000 से 10,050, सॉरी 1100 से 1050 के बीच में आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है लॉन्ग टर्म निवेश के लिए इस स्टॉक में। यहां पर अगर हम कुछ इसमें स्टडीज ऐड करें तो सबसे पहले जो हम स्टडीज में ऐड करना चाहेंगे वो है हमारी फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट। अगर हाई पॉइंट से लो पॉइंट को मिलाकर देखा जाए कहां पर सबसे पहला सपोर्ट बनेगा, तो देखिए जो माइनर सपोर्ट है वो 1122 का है और जो मेजर सपोर्ट है 1069 का है। ये एक बहुत बड़े लेवल पर सपोर्ट है, यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह से काम करेगा, जो कि इसके लिए अच्छा रहेगा लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। अब अगर हम यहाँ पर आपके लिए एक one of our favourite study add करें, बुलिंजर बैंड, जो आपको बता देगा कि क्या आपको करना चाहिए लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। तो देखिए कभी भी बुलिंजर बैंड के बाहर आप स्टॉक को मत खरीदिए, कितना भी एक्साइटमेंट रहे उसको छोड़ दीजिए उस टाइम के लिए। कुछ लोगों ने अगर यहां पर 1250 से लेकर 1350 तक खरीदा है तो थोड़े अभी स्टक हो गए हैं। और देखिए उम्मीद क्या थी कि पहले 1190 के आसपास आएगा और अगर उसको ब्रेक करता है तो 1100 के आसपास अच्छी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगी बुलिंजर बैंड के बेसिस पर। तो वही हुआ जैसा बुलिंजर बैंड का प्रिंसिपल काम करता है। तो इस हिसाब से ये स्टॉक आगे मल्टी बैगर की तरह से काम करेगा, जो कि एक लॉन्ग टर्म में आपको बढ़िया निवेश देगा। अगर कुछ इसमें स्टडीज और दिखाई जाए आपको तो यहां पर आरएसआई का लेवल अगर देखें तो आरएसआई का लेवल 44 के आसपास है। हो सकता है कुछ मोमेंटम यहां पर नेगेटिव और रहे और उसके बाद फिर ये ऊपर चलना शुरू हो। अगर ऊपर चलेगा तो सबसे पहला रेजिस्टेंस इसका अभी यहां पर सुपर ट्रेंड के बेसिस पर ये बाई सिग्नल है 1117 के आसपास। अगर 1117 क्लोजिंग बेसिस पर बंद होता है तभी वो सेल सिग्नल जनरेट करेगा, अदरवाइज अभी इसमें बाई सिग्नल ही जनरेटेड है। अब जो दूसरी company है हमारी Acrysil, जिसके बारे में हम बात करेंगे, यहाँ पर क्या होना चाहिए। देखिए क्षमा चाहेंगे जो अगर किसी ने ऑलरेडी इसमें निवेश किया है, पर Acrysil की इनको अपनी वेबसाइट को थोड़ा इंप्रूव करना है। ऐसा लग रहा है कि हम ईयर 2000 में चले गए हैं, जो बेसिक वेबसाइट बनती थी वैसी वेबसाइट बनी हुई है इनकी। दो पिक्चर डाल दी है, थोड़ा सा टेक्स्ट बना दिया है और पिक्चर भी लोड नहीं हो रही है। देखिए यहाँ पर स्टॉक इन्फॉर्मेशन का बैक एंड इंटीग्रेशन चैलेंज है। तो वेरी बेसिक, कोई वर्ड पैड में भी इसको बना दे तो वो बेटर उससे बना सकता है वर्ड पैड की इंफॉर्मेशन के रेफरेंस में। पर हम यहाँ पर स्टॉक के बारे में बात करेंगे तो वो बताते हैं आपको। ये अपने हाई एंड किचन सिंक्स के लिए बहुत फेमस है। इनकी मार्केट कैप की दृष्टि से 821 करोड़ की company है, तो एक Penny Stock की तरह से आप इसको ट्रीट कीजिए। 2% से ज्यादा आप निवेश नहीं कीजिएगा, हमारा रिकमेंडेशन है। 1 लाख Share हैंड एक्सचेंज होते हैं, 68% के आसपास इसमें आ, करीब करीब डिलीवरी जाती है ऑन एवरेज, जो कि स्मॉल कैप के रेफरेंस में एक रीजनेबल एक्सपेक्टेशन है।
क्या अच्छी बात हो रही है यहाँ पर? देखिए मैक्रो कंडीशन इंप्रूव हो रही है तो इसकी डिमांड बढ़ेगी और साथ ही साथ में बेटर ऑपरेटिंग मार्जिन मिलेंगे क्योंकि ये नए सोर्स ऑफ रेवेन्यू ढूंढ रहे हैं, नए नए प्रोडक्ट निकालेंगे जिसके चलते हुए आगे इनकी ऑपरेटिंग मार्जिन फर्दर इंप्रूव होगा हाई नीश एंड प्रोडक्ट्स के रेफरेंस में। अगर हम शेयर होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो 44% के आसपास है और डीआईआई की होल्डिंग 7% है। पब्लिक, आप और हम जैसे लोग 48% के आसपास होल्डिंग है, सबसे ज्यादा पब्लिक के पास ही होल्डिंग है। इसमें एफआईआई ने कोई होल्डिंग नहीं रखी है इंटरेस्टिंगली। तो यहां पर एक बात का रेड फ्लैग ध्यान रखिए। कैश फ्लो की अगर बात करें, पिछले चार सालों में एक बार भी कैश फ्लो पॉजिटिव जनरेट नहीं हुआ है। Minus six crore, minus four crore, minus three crore और जीरो करोड़ का नेट कैश फ्लो था। 2016 में पहली बार कैश फ्लो जनरेट हुआ पॉजिटिव, जो कि 16 करोड़ के आसपास इन्होंने कैश फ्लो जनरेट किया था। Please consult your financial advisor. This video is for education purpose. देखिए, आपको ग्रीड और फियर को कंट्रोल करना होता है। जब मार्केट में फियर आता है तो काफी अच्छे लेवल के आपके स्टॉक जो है नीचे गिर जाते हैं और वो बहुत सही लेवल होगा खरीदने के लिए। 375 से ये 307 के आसपास अभी है, यहाँ पर आज ट्रेड कर रहा है। अगर ये गिरना शुरू होता है तो इसका जो पहला सपोर्ट रहेगा 250 के आसपास आएगा यहाँ पर लॉन्ग टर्म की दृष्टि से अगर देखा जाए चार्ट के बेसिस पर। अगर हम फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट बनाएं इसका, तो देखिए फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट की दृष्टि से देखेंगे कि कहां पर इसका मेजर सपोर्ट आएगा। 38 परसेंटाइल का जो मेजर सपोर्ट है वो इस स्टॉक का 257 के आसपास है और आपको बताया 250 का नॉर्मल टेक्निकल चार्ट के बेसिस पर अच्छा सपोर्ट है। तो ये 250 से 260 की रेंज है जो कि बहुत अच्छी रेंज रहेगी। अगर आपको यहाँ मिलता है स्टॉक तो इसको आप खरीद सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में, बशर्ते 2% से ज्यादा आप निवेश ना करें इस कंपनी में। अब यहां पर अगर हम देखें बुलिंजर बैंड के बेसिस पर, देखिए इसकी जो ट्रेडिंग शुरू हुई थी वो जनवरी को हुई थी, 14 जनवरी से। 203 का शेयर अभी बढ़कर 307 के आसपास अभी चल रहा है। 250 एक अच्छा रीजनेबल फेयर वैल्यूएशन है इस स्टॉक की जो आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं इसमें। साथ ही साथ में अगर हम कुछ और स्टडीज इसमें लगाएं तो देखिए one of the key indicator जो हमारा होता है मैकडी। मैकडी आपको पहले ही लीड इंडिकेटर की तरह से बताता है कि कहां पर सेलिंग आ सकती है, कहां पर बाइंग आ सकती है। तो अभी इसने पिछले 10 दिनों से तीन सौ चौवन के लेवल से 356 के लेवल से सेल सिग्नल जनरेट किया और सेल का मोमेंटम भी यहां पर बढ़ता जा रहा है। तो अभी कुछ टाइम थोड़ा कंसोलिडेशन होगा और हो सकता है 250 के लेवल पर आकर ये करे। अगर आपको पता नहीं है तो हम बताते हैं, इनके इंटरनेशनल ऑर्डर भी चलते हैं बहुत अच्छे लेवल पर। इन्होंने आइका सप्लाई के साथ में स्विट्जरलैंड बेसिस कंपनी में इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग प्रोवाइड करने का बताया है क्वार्ट्ज किचन सिंक्स, जो कि इनकी ग्लोबल रिक्वायरमेंट है। अब इंडिया में भी आइकिया आ रहा है तो आइका के साथ में इनके ऑलरेडी पैक्ट है, तो यहां पर इंडिया के डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स पर भी ये इन स्टॉक्स को अपना सामान देंगे। अब अगर हम बात करें कि क्या हो सकता है यहां पर लॉन्ग टर्म की दृष्टि से, तो स्टॉक में अभी फिलहाल थोड़ी सेलिंग प्रेशर लगेगा, कंसोलिडेशन होगा, इसके बाद ये एक बढ़िया लेवल पर एमर्ज होगा। जो सपोर्ट हमने बताई है वहां पर आप खरीदिए इसको, लॉन्ग टर्म में ये एक बढ़िया स्टॉक रहेगा आपके लिए।
ढाई सौ का रेंज बहुत बढ़िया रेंज है, इसको वहां तक कंसोलिडेशन होने दीजिए। उसके बाद अभी इंटरनेशनल मार्केट का प्रेशर भी ज्यादा है तो इसलिए मार्केट थोड़ा सा नीचे की तरफ को रहेगा। दोस्तों जैसा बताया, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमारे साथ ट्रेड कर सकते हैं, मेल ड्रॉप कीजिए। चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत।